हेलो गाईज, नमस्कार दोस्तों, आज है संडे और मैं आई हूँ इसी खेत में, आज मैं आपको दिखाती हूँ खेत के दर्शे, ये तो था मजाक, चूंकि हमारी यूटूब फैमिली में जितने भी साथी जुड़े हैं, आलमोस्ट राजस्तान से ही हैं, और राजस्तान से भी जादातर हम सब किसान परिवार से ही बिलोंग करते हैं, तो खेती बाड़ी तो सब की देखी हुई है, ये तो मैं मजाक कर रही थी, लेकिन फिर भी अपने अपने छेतर के अलग-अलग खासियते होती हैं, मैं आज आपको दिखाती हूँ, यहां खरीब की वसल बोई ग देखी है, यह है शुरूजले के राजगडबलोग का एक गाउं, यह देखी है साथियो, यह लगी हुए है, पिर बड़ी-बड़ी, अब मैं आपको दिखाती हूँ, मतीरा, यह देखी साथियो, यह तो है छोटा सा मतीरा, अभी आपको बड़ा मतीरा दिखाऊंगे, यह गाउं में मकान बने हुए हैं, इसको यहां खुड़ी बोलते हैं, आप सब साथी भी जरूर बताना आपके यहां कौन सी फसल होती है, यह देखी, आपको मतीरा दिखाती हूँ, यह देखी, छोटा मतीरा, और यह रहा, बड़ा मतीरा, देखा साथी हो, ऐसे मतीरे लगे होए हैं, बाजरे की कटाई हो चुकी हैं यहां से, यह देखी, यह देखी, छोटे मतीरे हैं कुछ, और यह देखी, बड़ा मतीरा, और वो दूर वहाँ देखी, बेड़ बकरियां चल रही हैं, बाजरा काटकर खड़ा कर दिया गया है और ये खडीब की पसल है इस तमें जो बोई गई है मौंग गुवार बाजरा में देखी मतीरे लेगे हुए हैं बहुत ज्यादा एक मतीरा बोरा इतना बड़ा सा ये देखी ये देखी कितना बड़ा मतीरा है ये चूरू जिले में इतने मतीरे लगे हुए हैं आप किस किछे तर्शे हैं और आप यहां भी ऐसे मतीरे पाई जाते हैं क्या काकड़ी कि यहां असपास बेल है नहीं उसके लिए मापको एक अलग से इस वर्ट रेडियो दिखाऊंगे ये तो मैंने छोटा सा ब्लोग बनाया है खेत का अचन्डे था तो मैं खेत में आई हुई थी ये देखिए खेत का नजारा इतना अच्छा है और ये रहा खेत में बनावा मकाम यहां आकर बैठ कर बहुती सुकून मिलता है खेत में चाहे चाए पियो चाहे खाना खाओ एक अलग ही सुकून होता है एक सांती होती है ये देखिए साथी हो तो कैसा लगा आपको मेरा ये चोटा साब लोग खेत का जरूर बताएगा और आपके यहां भी ये सब होते हैं क्या ये भी जरूर बताएगा कमेंट बॉक्स में जै हिंदि जै भारत